नमस्कार, मैं आसा करता हूँ कि आप लोग भी अच्छे होंगें, तो मित्रों, आज हम इस विडियो में परसानी को कैसे दूर करें। इनसान के लिए परसानी एक बहूत बड़ी समस्या हो जाती है। तो जब इनसान परसानी के घेरे में आ जाता है, तो सोचते सोचते दिमागी टेंशन बढ़ जाता है। तो मित्रों देखा जा रहा है कि जो ब्यक्ति कुछ भी नहीं करता, उस ब्यक्ति का कार्यक्रम बहुत अच्छे धंग से चलते हैं। और कुछ ऐसा भी देखा जा रहा है कि वह ब्यक्ति विधी विधान से पूजा पाट करते हुए, वह काफी परसानी में पड़ जाता है। तो इसका मुल कारण क्या है? उस ब्यक्ति का ग्रह मजबूत है। और जीन ब्यक्तियों का ग्रह मजबूत होगें, उन्हें कोई परसानी नहीं आती। तो दोस्तों, सबसे ध्यान देने जोग बात है कि हम परसानीयों से छुकारा पाने के लिए छोटे-छोटे उपाय करते हैं। इन उपायों से ग्रह दोस भी समाप्त होता है, करम दोस भी समाप्त होते हैं। और भाग्य का भी दोस समाप्त होकर धीरे-धीरे आदमी सही रास्ते पर खुसहाली के तरफ आगे बढ़ने लगता है। तो दोस्तों, मैं एक छोटा सा एक नुक्सा बता रहा हूँ, आप उसे करके अजमा कर देखें। तो साथियों इसके लिए आप अपने सरीर का पहना हुआ कपड़ा किसी भिखारी को दान कर सकते हैं। या अपने पैर का पहना हुआ जुता हो, चपल हो, सेंडिल हो, आप किसी भिखारी को दान कर सकते हैं। इसमें दीनवार की जरूरत नहीं है, आप कभी भी कर सकते हैं। इससे क्या होता है, गरोहों की दो समाप्ती होती है। और दोस्तों, इस किरिया को आप साल में दो बार करें। और एक और छोटा सा उपाय है, जब आप घर से बाहर कहीं घुमने जाते हैं। तो दो रुपे का सिका हो या पाँच का सिका हो। अपने उपर से पाँच बार या साथ बार उतार कर, किसी कागज में, पेपर में, उसको लपेट कर, अपने जेब में कहीं अलग रखें। आगर आपको कोई भिखारी दिखाई दे दिया, तो उस सीके को निकाल कर, आप उस भिखारी को दान दे दे। यह दान वाली किरिया, आप चाहें तो प्रद्दिन कर सकते हैं, या हपते में कर सकते हैं, या महीने में कर सकते हैं। और जो आपके उपर परसानियों का जो शया है, वह समाप्त हो जाती है। और इस परियोग से, इस विधी विधान से धीरे धीरे आदमे आगे के तरफ बढ़ने लगता है। और परसानिया दूर भागती नजर आती है। तो दोस्तों यह एक छोटा सा उपाय है, लेकिन अतिकारगर और आप छुटकारा पा सकते हैं। तो इस विडियो में इतना ही, और हमें दीजे इजाजात। नमस्कार।